लोग अकसर जूटी तारी सुनकर बरबाद हो जाना पसंद करते हैं क्योंकि अपनी असलिय सुनने का जिगर हर किसी के पास नहीं होता जिन्दगी में अगर आगे बढ़ता है तो कभी निर्भर मत रहना गैरों पर क्योंकि मन्जिल उन्हीं को मिलती है जो खड़े होते हैं अपने पैरों कर कभी उनकी बातों पर ध्यान मत देना जो पीट पीछे बाते करते हैं क्योंकि इसका मतलब यह है कि आप अभी भी उनसे दो कदम आगे हो किसी ने क्या खूका है खुद पर भरोसा करने का हुनर सीख लो क्योंकि सहारे कितने भी अच्छे हो एक नएक दिन वो साथ छोड़ ही देते हैं चाहे परिस्थिती कैसी भी हो हमेशा इतने खुश रहो कि गम भी सोचे ये में कहां आ गया दोस्तों ये बात हमेशा याद रखना ये मन्जिलें बड़ी जिद्धी होती है हासिल कहां नसीब से होती है मगर वहां तुफान भी हार जाते हैं जहां कश्टियां जिद्ध पे होती हैं यूं असर डाला है मतलब परस्ती ने दुनिया पर के हाल भी पूछो जकाता है वो अपना ही क्या जो पल-पल सताता है यकिन ना करना हर किसी करीब कितना है कोई ये दो व्क्त बताता है दोस्तों मनुष्य की तागत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता जिसके पास सबर की तागत और आज तुम हो तो ये बात याद कर लेना कि संघर्ष में आदमी अकेला भी होता है। सफलता में पूरी दुलियों उसके साथ होती है। जिस जिस पर ये जग हसा है हमेशा उसी ने इतिहास रचा है। पानी को बर्फ में बदलने में वक्त लगता है। धले हुए सूरज को निकलने में वक्त लगता है, थोड़ा धीरज लग, थोड़ा जोर लगाता रहे, किसमत के जंग लेगी दरवाजे को खुलने में थोड़ा वक्त लगता है, कुछ देर रुकने के बाद फिर से चल पढ़ना है दोस्त, क्योंकि हट पोकर खाने के बाद सम हलने में वक्त लगता है, फिकले की फिर वरी चमक तेरे वजूद से तू महसूस करना क्योंकि टूटे हुए मन को भी सवरने में थोड़ा वक्त लगता है, जो तूने कहा कर दिखाएगा, रखना यकी, गर्चे बादल तो बरसने में भी वक्त लगता है, दोस्तों जिन्द का सामना करने से मनुष्य की आँखे खुल जाती है, दोस्तों वीडियो के अंत में क्यों इतना ही कहना चाहूंगा, कि जब हम अपनी जिन्दगी में किसी एक चीज़ को पुरी शिद्ध से चाहते हैं, तो हमारा हर काम उसी एक चीज़ को पाने के मकसद से होने लगता है, अब ही आप खच्टके में नहीं मिलती, अचानक ही आप अपने सबनों को पूरा नहीं कर सकतें, अचानक ही आप अपने रिलेशंशिप को नहीं work can be will less motive in the UK, अपनी fitness को नहीं बड़ा सकतें, लेकिन आपके पास एक प्लान होना चाहिए, आपको क्या चाहिए, आप कहां जा जब आप पूरी शिद्दत के साथ पूरे फोकस के साथ अपने लक्ष की तरफ बढ़ने लगेंगे तो वो दिन दूर नहीं जब आपको सफ़दार मिलेगी ही मिलेगी तो अगर इस वीडियो में कही कई बातों से आप सेहमत हैं तो उसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और हमारे इस प्रियास का हिस्सा बनिए और अपने लक्ष की तरफ सकारात्मक सोच के साथ बढ़ते चलिए मैं मिलूगा आपसे अगले वीडियो में जो आपके जीवन है सकारात्मकूर्जा को बढ़ते और आपको दिखाए एक नई दिशा सुनते रहिए मन की आवास